Retropharyngeal abscess. अभी हमने पेरिटॉन्सिलर एब्सेस पढ़ा था, लुडविग एंजाइना हो गया था, अब हम रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस पढ़ते हैं कि भाई ठीक है, रेट्रो मतलब कि बैक ऑफ the pharynx, ठीक है, ये जैसे हमारा फेरिंग्स है, ठीक है, और वो कवर्ड किससे होता है, बक्कोफेरेंजियल फेशिया से। अब उसके ऊपर क्या होता है ना, यहाँ पे होता है एक एलर फेशिया, ठीक है, एलर फेशिया और बक्कोफेरेंजियल फेशिया के बीच में एक फाइब्रस, एक फाइब्रस रेफे होता है जो हमारी रेट्रोफेरेंजियल स्पेसेस को दो लेटरल कंपार्टमेंट्स में डिवाइड करता है, ठीक है, उनको कहते हैं हम स्पेसेस ऑफ गिलेट। और इन स्पेसेस में होते हैं रेट्रोफेरेंजियल नोड्स जो कि डिसअपियर हो जाते हैं तीन से चार साल के बाद, ठीक है। तो ये हमारा है रेट्रोफेरेंजियल स्पेस। और इसके ऊपर क्या होता है, एक होता है डेंजर एरिया जो कि लाइंड होता है एलर फेशिया और प्री वर्टिब्रल फेशिया से, ठीक है, ये डेंजर स्पेस होता है। और डेंजर स्पेस के ऊपर होता है हमारा प्री वर्टिब्रल स्पेस, जैसे वर्टिब्रा हो गए, प्री वर्टिब्रल मसल्स है, इस एरिया को कहते हैं हम प्री वर्टिब्रल स्पेस। और जो ये पिंक पिंक से दिखाया हुआ है इसके साइड में, फेरिंग्स के जो साइड में, इसको कहते हैं हम पैराफेरेंजियल स्पेस। इससे पैराफेरेंजियल एब्सेस हो सकती है इस एरिया में, ठीक है। अच्छा, अब तीन चीज़ें हो गई, एक तो हो गया पैरा, एक तो हो गया रेट्रोफेरेंजियल स्पेस, ठीक है, एक हो गया डेंजर स्पेस, एक हो गया प्री वर्टिब्रल स्पेस, ठीक है। इसको अच्छे से विजुअलाइज करने के लिए एक बार और देख लेते हैं, जैसे एक बार इसका एक्सटेंड देख लेते हैं, ठीक है। ये हमारी स्पाइन जा रही थी यहाँ से, ठीक, ये हमारी एंटीरियर साइड हो गई, यहाँ पे हमारा माउथ मान लो, ठीक है। अब जैसे ये जो पर्पल वाली है, दिस इज़ रेट्रोफेरेंजियल स्पेस, ये इसका एक्सटेंड कहाँ से है, स्कल से लेके फोर्थ थोरेसिक वर्टिब्रा तक, ठीक है, जा रही है, ठीक है। फिर इसके पीछे हमारा था डेंजर एरिया, डेंजर स्पेस, ठीक है। डेंजर स्पेस कहाँ तक जाता है, स्कल से लेके जाता है वो डायफ्राम तक, ठीक है। और जो हमारा प्री वर्टिब्रल स्पेस है वो कहाँ से कहाँ तक जाता है, स्कल से लेके जाता है हमारा, जाता है हमारा कोकेक्स तक, ठीक है। ठीक है, ये कहीं पूछा नहीं जाता, लेकिन बस ये कंसेप्ट क्लियर करने के लिए था, ठीक है। और इससे एक और चीज़ दिखती है कि भाई ऐसे मीडियास्टाइनम होता है ना हमारा, तो रेट्रोफेरेंजियल स्पेस में अगर कोई एब्सेस होती है ना, तो उसका एक बहुत ही मेजर कॉम्प्लिकेशन होता है एक्यूट नेक्रोटाइजिंग मीडियास्टेनाइटिस, ठीक है। तो हमारे रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस का होता है एक्यूट नेक्रोटाइजिंग मीडियास्टेनाइटिस, पता चली गया कि कैसे। और पैराफेरेंजियल एब्सेस का क्या होता है, जुगुलर थ्रोम्बोसिस, क्योंकि वो कैरोटिड शीट इन्वॉल्वमेंट हो जाती है उसके साइड में, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट याद रखना है। अब जैसे जो रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस है वो भी फर्दर दो टाइप्स के हैं, एक्यूट और क्रॉनिक। एक्यूट वाली जो है उसमें क्या इन्वॉल्व होता है हमारा रेट्रोफेरेंजियल स्पेस, अगर वहाँ पे इन्वॉल्व है तो उसको एक्यूट हम कहेंगे, ठीक है। और क्रॉनिक कब कहेंगे, अगर हमारा प्री वर्टिब्रल स्पेस जो है ना, प्री वर्टिब्रल स्पेस उसके अंदर अगर एब्सेस हो रही है, बहुत ही सिंपल है। अच्छा, अब जो प्री वर्टिब्रल स्पेस है वो किसके, हमारे स्पाइन के पास है ना, तो प्री वर्टिब्रल स्पेस में ज़्यादातर इन्फेक्शन कहाँ से आता है, हमारे स्पाइन से आता है, ठीक है, सर्वाइकल स्पाइन से। और हमारा जो रेट्रोफेरेंजियल है वो कहाँ से आएगा, उसके अंदर ज़्यादातर इन्फेक्शन हमारे लिम्फ नोड्स से, ठीक है।
ठीक है, तो एक मैं एक बार फटाफट से इसमें पढ़ लेते हैं कि क्या डिफरेंसेस हैं। एक्यूट वाला कॉमनली होता है तीन साल से कम के बच्चों में, सुपरेशन होगा हमारा रेट्रोफेरेंजियल लिम्फ नोड्स का, सेकेंडरी टू एडिनोइड्स हो सकता है, नेजोफेरिंग्स, नेजल कैविटी या साइनसिस, इनके सुपरेशन की वजह से हो सकता है। ठीक है, अब जैसे जो क्रोनिक वाला है ना वो जनरली रिलेटेड होता है दो ही चीज़ों से, एक तो स्पाई सर्वाइकल स्पाइन, एक तो होता है स्पाइन से रिलेटेड और एक होता है टीबी से रिलेटेड। ठीक है, तो इसका सारा कुछ उसी से रिलेटेड होगा, तो इसका क्लिनिकल और ट्रीटमेंट सब कुछ टीबी से ही रिलेटेड होगा। और जो एक्यूट वाला था उसमें अब क्लिनिकल में देखते हैं क्या होगा। डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग होगी, डिस्फेजिया, टॉर्टिकोलिस हो सकता है, bulging of superior, bulging of posterior pharyngeal wall, stridor और क्रूपिंग कफ हो सकता है। और क्रॉनिक वाले में क्या होगा, सब सेम ही रहेगा, लेकिन बस टीबी लिम्फ नोड्स मिलेंगे हमें नेक में। ठीक है, और डायग्नोसिस कैसे करेंगे एक्यूट वाले का, radiography of soft tissues, lateral view of neck, contrast enhance CT scan, और क्रॉनिक वाले में हम टीबी वाले में एक्सरे करते हैं। और ट्रीटमेंट भी इसमें क्या होगा, इंसिजन एज ड्रेनेज, एब्सेस बन रही है उसको निकाल दिया, एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग दे दिए और स्पाइन की सर्जरी कर दी। ठीक है, और जो एक्यूट वाला था उसमें इंसिजन एंड ड्रेनेज किया, सिस्टमिक एंटीबायोटिक दे देंगे और ट्रेकियोस्टोमी कर सकते हैं अगर हमारा लेरिंग्स का ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। ठीक है, तो बस ये था हमारा रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस।